अंकिता के साथ ईशा ने अपनी फीलिंग्स को शेयर किया है। यहाँ पर वो साफ-साफ कहती नजर आई है कि कैसे जो है उसे अभी भी अभिषेक की चिंता है। वो अंकिता से ये बात क्लियर करती नजर आई कि वो अभिषेक से लड़ना तो नहीं चाहती, लेकिन समर्थ की वजह से उसे बार-बार अभिषेक के खिलाफ होना पड़ता है। हम आपको बता दें कि यहाँ पर ईशा कैप्टन बन चुकी है और कैप्टन बनने के बाद कल रात को अंकिता के साथ वो बैठी हुई थी। कल एक बार फिर से अभिषेक और ईशा की लड़ाई हुई है और यहाँ पर इनकी लड़ाई के बाद जो है अंकिता के साथ बैठकर वो ये बात क्लियर कर रही थी कि अभिषेक से लड़ना उसे पसंद नहीं, लेकिन समर्थ के साथ वो लगातार इस बात के प्रेशर में रहती है कि वो अभिषेक से बात ना करे और यहाँ पर ना चाहते हुए भी अभिषेक की हर बात को लेकर उसे जो है लड़ाई करनी पड़ती है। ईशा का कहना है कि शो में भी ऐसा ही होता था। शो में भी अगर समर्थ को कोई पसंद नहीं आता था तो मेरे उससे झगड़े होते थे। लेकिन यहाँ पर एक बात जो अभिषेक की देखने को मिली कि जब ईशा और अंकिता ये सारी कॉन्वर्सेशन कर रहे थे तब अभिषेक वहीं पर मौजूद था और अभिषेक ने इन दोनों की सारी बातें सुन ली हैं। तो एक बात तो तय है कि अब यहाँ पर अभिषेक के सामने ये सारा सच आ गया है और अभिषेक को ये भी पता चल गया है कि ईशा उससे लड़ना नहीं चाहती, लेकिन यहाँ पर लगातार समर्थ के प्रेशर की वजह से वो उसके साथ अच्छे से बात नहीं कर पा रही है, क्योंकि समर्थ को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं कि ईशा जो है अभिषेक से बात करे। आप इस बारे में क्या कहेंगे, कमेंट में अपनी राय लिखकर ज़रूर बताएं। लेकिन उस